बिक्ता का मतलब भीक मांगने कारिक्रम होता है जो सब्द हैं बहुत उंचे इनको इतना नीचा कर दिया गया है जान बूचकर और हमारे अधिकतर जो ज्यानमान लोग है और जानका लोग है चुकि वो भिक्कु तो कभी बने नहीं किताबें पड़ी हैं तो उनको समझ में आता नहीं कि ये क्या सब्द से क्या से क्या बना है इसका क्या मतलब है भिक्कु और भिक्कुनी जो सब्द है वो बहुत उंचे है संग में उनका बहुत मान और बहुत सम्वान है भिक्कु और भिकुने के मुकाबले में कोई भी व्यक्ति या मनुस्य या देवता उचा नहीं है अगर वो अरत ना हो या अगर भगवान बुद्ध या बोधी सत्व ना हो यानि बोधी सत्व भगवान बुद्ध या जो अच्चे बुद्ध है अगर उनके बाद नमबर आता है तो अरत भिक्कू का आता है या भिक्कू, बहुत उची अवस्ता है, ये उची अवस्ता ऐसे ही प्राप्त नहीं हुई है, कोई भिक्कू या भिक्कू नहीं भिक्कू नहीं भिक्कू मांगता आपको दिखाई देगा नहीं, कोई बहुत जो भदंत होता है भदंत का मतलब होता है भद्ध और धंत भद्ध माने होता है जो बहुत अच्छा बहुत जानकार सुसील और पांसील मानने वाला जो व्यक्ति होता है उसको भद्ध बोलते हैं जैसे भद्ध पुरिसा यानि भद्ध ऐसे नर्णारी जो इन नियमों का पाल सीलों को मानने वारा पुरुस है और अगर इसको भद्द बोलना है या भद्दिगा बोलना है या कहें भद्द पिट गई तो ये खराब सब्द हो गया यानि इस सब्द को खराब करने की कोशिश की गई मगर ये हुआ नहीं एक भद्द का वीडियो मैंने बनाया देख लें आप और जो दंत का मतलब है पुरानी पाली भासा के अंदर सैयम जो सैयमित रहता हो अपने अंदर रहता हो जो पाप करम ना करता हो जिसके अंदर बहुत ज़्यादा समता है सैयम है जिस भी सब्द के आगे अगर दंत लग जाए इसका मतलब है कि वो भगवान बुद्ध का विक्कू रहा होगा तो भद्द प्लस दंत का जो सब्द मिलके बना वो मिला भदंत यानि ऐसा सालीन व्यक्ती नर है या नारी है तो ऐसा भद्द यानि के ऐसा जानकार ऐसा समझदार व्यक्ती जिसने अपने आपको सइयत कर लिया है यानि उसको बोलते हैं भदंत भिक्कू का मतलब क्या है भिक्कू का मतलब है जो भद्द व्यक्ती है जो देखता है देखता क्या है पाप को आते हुए पाप को जाते हुए यानि बुराई को आते हुए बुराई को जाते हुए जो अच्छी तरह से दुनिया में देखता गूमता है जो जानता है कि ये कर्म ठीक नहीं है, ये कर्म खराब है उस देखने वाले को, उस दिखा वाले को, उस भद्ध को भिक्कु बोलते है और जो गर नारी है तो भिक्कुनी बोलते है तो बदंत हो गया, या भिक्कु हो गया, या भिक्कुनी हो गया और उसी भदंत को बाद में छोटा करगे भंते बुला जाता है जो भगवान बुद्ध भंते बुला करते थे तो भिक्का का मतलब है जो भद्ध पुरुस देखना जानता है भिक्का तो भिक को जब भी जाता है क्योंकि उसको खाना चाहिए तो वो चारिका करेगा तो किसकी चारीका करेगा वो करेगा धम की चारीका करने जाता है धम सिखाने जाता है तो पहले धम सिखाएगा उसके बाद मैं आपसे भोजन लेगा भोजन लेने को बोलते हैं पिंड दान या पिंड चारीका चारीका माने घूमना और पिंड माने जो होता है भोजन या आहर होता है पिंडी माने होता है जुंड आहर का जुंड या गोला क्योंकि महां चावल जादा मिलता था और चावल की गोले बनाके खाये जाते थे हाथ से चम्मस्तो थी नहीं तो हाथ से चावल का गोला बनाके और मुह में रखके खाया जाता था उसको बोलते थे पिंडी और प पिंड़ी पात की तो उसको बोलते हैं पिंड़ दान यानि पिंड़ दान करना है जब कोई देता है दान माने देना पिंड़ माने बोचन तो पिंड़ दान हो गया तो भिक्कु कभी भी पिंड़ दान के लिए नहीं जाता है भिक्कु जब भी जाता है वो भिक्का के लिए जाता है देखने लिए जाता है कि आचार वेवार कैसा है उसका नियम है कि वो जाके दरवाजे के भार खड़ा हो जाएगा बोलेगा नहीं मुझ से कुछ भी आपने देख लिया और आपने धर्म लिया तो अच्छी बात है अगर आपने धर्म नहीं लिया या नहीं देखा त जीवन को सफल करने वाला ग्यान है, तो बठाते थे उनको धम लेते थे, वो धम का दान करते थे, उसके बाद में पिंड दान होता था, यानि इधर आपने धम दिया नहीं, उधर आपको पिंड मिलता था, तो उस पिंड को लेके, उस आहर को लेके, पूरे सारे आहर को इकटा करके आना पड़ता था और आहर इतना ही लेना है जितना उस रोज के लिए काफी है जादा नहीं ले सकते पाँच घरों में जा सकते हैं पाँच घरों में मिल गया तो ठीक है जैसे पूरा हो गया लोट के आ जाएंगे चाहाँ पहला घर है या दूसरा घर है या तीसरा घर है या चौथा या पांच माँ और नहीं मिला तो फिर पापस आ जाएंगे और जिसने जो डाल दिया वही उसमें रखना है खाने का और सारा खाना मिक्स करना है ये भी नहीं देखना कि खाना इसने क्या दिया क्या नहीं दिया यानि कि अगर तीन जीगे से खाना मिला है तो तीनों में अंतर नहीं करना है कि उसका खाना अच्छा था या उसका अच्छा था या जिसने खाना ज्यादा दिया या कम दिया ऐसा भी नहीं डाल दे बस जो पात है, जो बर्तन है, जो बर्तन बना हुआ है, चाहे वो लकडी का है, चाहे वो पत्थर का है, चाहे वो मिट्टी का है, उसमें डाल दे, उसके बाद वो अपने बिहार आ जाते थे और जितने भिक्कू होते थे, वो सारा खाना मिला के, जितने होते थे, सार या उसको दान कर देते थे या जरुत बंद को देते थे या उसको चड़ियों को जानुरों को खिला देते थे खाना खराब नहीं जाता था तो ऐसा जो भगवान बुद्ध ने जो नियम राएं उसमें कहीं भी धीक मांगने का नहीं है यानि इसको मांगना नहीं बोलते, मांगने को बोलते हैं याचना, याचना होता है मांगना, लोग बेसिकली बुद्ध से मांगते हैं, क्या मांगते हैं, धंब मांगते हैं, और बुद्ध जब तक भिक्कु आपको धंब नहीं देगा, जब तक आप उसे याचना नहीं करें यानि कि अगर भिक्कु आपके पास आभी गया तो आपको याचना करनी पड़ेगी, मांगना पड़ेगा, आपको याचक बनना पड़ेगा, याचती करना पड़ेगा, येचन करना पड़ेगा, तब भिक्कु आपको धंब का दान देगा, बिना मांगे नहीं देगा, तो भ अगर नियम नहीं है करने का क्योंकि अगर खेती में या बिजनिस में या व्यापार में अगर वो लग गए तो फिर वो मनुस्य के कल्यान की जो विद्धा है उसको नहीं सीख पाएंगे और वो खुद गुर्द हो जाएगी फिर ब्यापार में लालच भी आ सकता है ब्यापार के काम में बिजीव हो सकता है इसलिए अगर वो बिहार में भी रहेंगे तो बिहार में सब्जी नहीं उगा सकते बिहार में रहेंगे तो बिहार में फलफरूट के पिर लगाएंगे तो उनको लाला चा जाएगा अपने आप उग किया ठीक है कि इसने दे दिया ठीक है मगर वो नहीं करेंगे यह उनका नियम है तो भिक्कू याचना कभी नहीं करते यानि मांगते कभी नहीं है वो बैगर नहीं है भिकारी नहीं है आज के सब्सक्राइब में भिक्ता को भीक मांगना बोलते हैं और अधिकतर किताबों में भिक्ता टन और विक्कू और विक्णी का मतलब भीक मांगने वाला और मांग के खाने वाला है एक सिंगल उधारन नहीं मिलेगा आपको पूरे पालिस आयते में कि भगमान, बुद्धका, सावक और सिस्से और इतना उंचा पड़ा लिखा, कभी किसी के आगे हाथ जोड़के खाना मांगते हैं वो मर जाएगा, मगर मांग नहीं सकता उसके नियम के, उसके धम के विरुद्ध है इसलिए इस बात को अपने कान में डाल लीजिए कि विक्कु और विक्कुणी विकारी नहीं होते, विकारी होते हैं वो जो धम की याचना करते हैं, वो मांगते है विक्कु उनको देता है और जब उनको धम सिकाता है, धम बताता है बदले में पिंड लेता है, आपसे आहर लेता है आपकी मर्जी है आपने धंब सीखने के बाद आहर देना है या नहीं देना है नहीं दोगे तो शिकायत भी नहीं करेगा आप एक गुसा भी नहीं करेगा आप से कुछ कहेगा भी नहीं उसके मन में लेसमात भी ये बात नहीं आएगी कि धंब सिखाया और पिंड नहीं मिला उसको पिंड मिल जाता है ये कमाल की बात है कि कोई भिक्व आज तक की हिस्ट्री में भूका नहीं मरा लोग उनको दे देते हैं बड़े समधार और बड़े लड़नेट और पड़े लिखे होते हैं अगर वो चाहें और अपना भिक्व जीवन छोड़ें तो बहुत सफल वेफसाई बन सकते हैं बहुत सफल वो सिल्पकार बन सकते हैं बहुत सफल वो विदवान बन सकते हैं बहुत सफल प्रोफिसर बन सकते हैं बहुत सफल वो वेग्यानिक बन सकते हैं कि उनके अंदर संता होती है, मैत्री होती है, करुणा होती है, उनके अंदर इर्षा नहीं होती, लालच नहीं होती, उनकी सफलता कहीं रुखने वाली नहीं है, इसलिए उन्होंने दुनिया का सबसे मुस्किल काम लिया, लोगों के चरित को सुधाना, लोगों के वेवार को स इस दुनिया को ठीक करना, इस दुनिया को सच्चाई पे और इमान पे लेके आना। इतने जो dictionary के इंदर जो सब्द दिये हुए है जैसे भिकक है, भिककती है, भिककन है, भिकका है, भिकका चरिया है, भिकका हार है, भिककु भाव है, भिककुनी है, भिककु संग है या भिककुनी भिककु संग है ये जितने भी सब्द दिये हुए हैं इसमें कहीं किसी सबसे र reflexion नहीं होता कि वो भेकारी हैं और जितने भी सब्द याचक के दिये हुए हैं, इसमें याचक है याचिका है, याच्ति है याचन है, याचन है, याच है वो सारे के सारे मांगने वाले होते हैं, जो मांगते हैं या बलुकुल इसपष्ट एक-एक सब्द इसपट है जो आपने एक सब्द सुना होगा दच्छनेयो जब हम बोलते हैं संग बंदरा में आता है तो आता है दच्छनेयो यानि दच्छनेयो लोग उसका मतलब बताते हैं कि दच्छना देने योग है यानि भिक्कु संग ऐसा है दच्छना सब्द को भिकारी सब्द में और मांग में याचिका में बदल दिया गया दच्छना के दो सब्द हैं एक जो बाद में है इसको बोलते हैं दच्छन दिसा यानि दच्छन दिसा को दच्छना बोल दिया जबकि दिसा अलग तरह की है और दच्छना का जो पाली के मतलब है उसका मतलब है दक्षिनयो यानि कि देखने योग है दर्सन योग है यानि भगवान बुद्ध का सावक संग भिक्णूनी इतने अच्छे इतने बढ़िया इतनी अच्छे उर्जावान इतने शांत इतने करुणा मैं इतने ग्यानवान इतने आरहत इतने सोतापन इतने सगधागामी कि वो देखने योग है उनको देखना चाहिए उनका दर्सन करना चाहिए उनके दर्सन करने चाहिए दर्सन से देखने से आपके मन में एक पॉलिटी भावना आईगी कि देखो ऐसा भी विक्कु संग होता है जो ना आडंबर सिखाता है ना जूटी बात बताता है ना शराब पीता है ना गांजा पीता है ना चरस पीता है ना अफीम पीता है ना हिंसा करता है, ना व्यवचार करता है, ना जूट बोलता है, इतने ना उपर सोता है, ना सोना चान्दी लेता है, ना पैसा लेता है, सारे के सारे जितने विने की नियमा सब को मानता है जो भगवान बुद्न बता है, ऐसा भिक्कु संग, ऐसे लोग उनका दर्सन करना चा अम नहीं जानता, विने नहीं जानता, सासन पढ़के नहीं आया है, सासन मतलब सिक्षा पढ़के नहीं आया है, विने पढ़के नहीं आया है, उसकी उपसंपदा नहीं हुई है, उसका गुरू है, जो उसका भिक्कू, मैं जो उसका टीचर है, उसने उसको एडिट नहीं किय संपादन नहीं किया उसकी बुराईयों का उसकी बुराईया निकाली नहीं है इसको वैसे ही सार्टिफिकेट दे दिया है या वो भिक्कु भी वैसा ही होगा यह बिलकुल किलियर आप इस पस्ट रोप से समझ लीजिए बिक्कु और भिक्कु नहीं बहुत उची चीज है कभ संखन शरनं गर्चामे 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 संदं शरनं गच्छामी बोधं शरनं गच्छामी